किसानों का दिल्ली चलो मार्च एक बार फिर शुरू हो चुका है। छह मार्च को किसान बिना tractors के दिल्ली की ओर बढ़ने लगे तो पुलिस प्रशासन ने भी चौकसी बढ़ा दी। वहीं किसान नेताओं ने कहा कि नई दिल्ली जा रहे दर्जनों प्रदर्शनकारी किसानों को हिरासत में लिया गया है, जिससे एम एस पी की मांग पर अड़े किसान जो कि राजधानी में इकट्ठा होने वाले थे, उनकी इस योजना में देरी हो जाए। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक किसानों ने पुलिस पर आरोप जरूर लगाए हैं, लेकिन पुलिस ने भी कहा है कि उन्होंने अभी तक किसी प्रदर्शनकारी को नहीं पकड़ा है। इस रिपोर्ट में साफ तौर पर कहा गया कि किसान नेताओं ने बुधवार को विरोध प्रदर्शन एक बार फिर से शुरू करने की योजना बनाई थी, जिसमें देश भर से किसान बस और ट्रेन के जरिए दिल्ली पहुंचने का आग्रह कर रहे थे, क्योंकि इससे पहले प्रदर्शन के दौरान उनके tractors रोक दिए गए थे और भीड़ को तितर-बितर करने के लिए आंसू गैस और पानी की बौछारों का इस्तेमाल किया गया था। किसान नेताओं ने मीडिया से बातचीत में बताया कि राजस्थान में एक जिले के पचास किसानों को मंगलवार की रात हिरासत में लिया गया था, जबकि उसी राज्य से ट्रेन से दिल्ली आ रहे अन्य लोगों को बुधवार को एक पुलिस स्टेशन में हिरासत में लिया गया। वहीं राजस्थान पुलिस ने कहा कि किसी भी किसान को हिरासत में नहीं लिया गया है। राजस्थान के पुलिस महानिदेशक यानी डी जी पी उत्कल रंजन साहू कहते हैं, हमने किसानों के आंदोलन के संबंध में किसी को फिलहाल हिरासत में नहीं लिया है। विरोध के संबंध में यहां से कोई जन आंदोलन भी नहीं हुआ। वहीं रमनदीप सिंह मान नाम के एक प्रदर्शनकारी नेता ने इस मामले को लेकर कहा कि कुछ राज्यों से किसानों के गुरुवार यानी सात मार्च तक दिल्ली पहुंचने की उम्मीद है। न्यूज एजेंसी पी टी आई के मुताबिक भी किसान नेता सरवन सिंह पंढेर ने बुधवार को दावा किया कि राजस्थान में करीब सौ किसानों को तब हिरासत में लिया गया जब वो दिल्ली जा रहे थे। इसी के साथ उन्होंने दावा किया, दिल्ली में सुरक्षा बलों की भारी तैनाती कर सरकार ने स्वीकार कर लिया है कि विरोध प्रदर्शन राष्ट्रव्यापी है और ये पंजाब और हरियाणा तक सीमित नहीं है। वो अंबाला के नजदीक पंजाब हरियाणा की शंभू सीमा पर मीडिया से बातचीत कर रहे थे। किसानों की अलग अलग मांगों को लेकर दस मार्च को चार घंटे के रेल रोको प्रदर्शन की एक अपील भी पिछले दिनों की गई है। फसलों के एम एस पी की कानूनी गारंटी सहित विभिन्न मांगों को लेकर सरकार पर दबाव बनाने के लिए संयुक्त किसान मोर्चा, गैर राजनीतिक और किसान मजदूर मोर्चा के एम एम दिल्ली चलो मार्च का नेतृत्व कर रहे हैं। तेरह फरवरी को दिल्ली चलो मार्च शुरू हुआ था, लेकिन हरियाणा की सीमा पर पुलिस ने उन्हें रोक दिया था। किसानों और हरियाणा पुलिस के बीच इक्कीस फरवरी को ही झड़प के दौरान शुभकरण सिंह नामक एक युवक की जान भी चली गई थी। इस झड़प में बारह पुलिसकर्मी घायल हुए थे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम देश दुनिया की खबरों के लिए LokmatHindi पर बने रहें।